दोस्तों, sawan मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को Nag Panchami मनाई जाती है। इस दिन नाग देवता की पूजा की जाती है। मान्यता है कि Nag Panchami के दिन नाग देवता की पूजा करने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, साथ ही सर्पदंश का भय भी नहीं रहता है। इसके अलावा Nag Panchami के दिन विशेष पूजा और अनुष्ठान करने से काल सर्प दोष और पितृदोष से मुक्ति भी मिलती है। दोस्तों, जब कोई व्यक्ति काल सर्प दोष से पीड़ित होता है तो उसके जीवन में क्लेश, मन में अशांति, धन प्राप्ति में बाधा, विवाह में बाधा और संतान उत्पत्ति में भी बाधा आती है। साथ ही व्यक्ति के हर काम में रुकावट आती है। वह कितनी भी मेहनत क्यों न कर ले, उसे कभी भी पूरा फल प्राप्त नहीं होता है। इसलिए कहा जाता है कि इस योग में पैदा हुए लोगों को हर हाल में काल सर्प दोष का निवारण करा लेना चाहिए। Nag Panchami के इस खास अवसर पर आप काल सर्प दोष का एक छोटा सा उपाय करके इस दोष से मुक्ति पा सकते हैं। दोस्तों, यदि आपके जीवन में कोई परेशानी चल रही हो या आपका मन अशांत रहता हो या धन से संबंधी समस्या हो या फिर आप काल सर्प दोष से पीड़ित हैं तो आप Nag Panchami के दिन इस अचूक उपाय को जरूर करें। दोस्तों, आपको इस उपाय को करने के लिए एक नारियल की ज़रूरत होगी। उपाय करने के लिए Nag Panchami के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अब एक पानी वाला नारियल ले लें जो पूजा में इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद आप नारियल को पानी से धोकर अच्छे से साफ कर लें। अब अपने घर के मंदिर में आसन बिछाकर बैठ जाएं और भगवान शिव के सामने एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं और भगवान के सामने नारियल को एक साफ लाल रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर रख दें। और अगर आपके पास लाल रंग का कपड़ा नहीं है तो आप नारियल को एक साफ प्लेट में रख दें। अब आप थोड़ा सा कुमकुम लें और उसमें शुद्ध जल या गंगा जल मिलाकर कुमकुम का घोल बना लें। अब इस कुमकुम से इस नारियल के ऊपर दो सर्प की आकृति बनाएं और नारियल पर आकृति बनाते समय आप ओम नमः शिवाय का मन ही मन में उच्चारण करते रहें। अब आप इस नारियल और इस पर बने दो सर्प की आकृति की पूजा करें। पहले हल्दी से तिलक लगाएं, फिर अक्षत अर्पित करें, फूल माला चढ़ाएं। इसके बाद बतासे का भोग लगाएं और हो सके तो सेवई या दूध या चावल की खीर का भोग लगाएं। दोस्तों, सर्पदेव का पूजन करने के बाद थोड़ा सा दूध सर्पदेव पर डालें। इसके बाद आप नाग देवता के इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है।
ओम नौकुलाय विद्महे विषदंताय धीमहि तन्नो सर्प प्रचोदयात्। इसके बाद शिव जी और नाग देवता को प्रणाम करें। फिर इसके बाद आपकी जो भी परेशानी है उसे दूर करने के लिए भगवान शिव से प्रार्थना करें। या आप काल सर्प दोष से पीड़ित हैं तो उसे दूर करने के लिए प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद आप नारियल को उठाएं और मौली से उस नारियल पर सात बार लपेट दें। आखिर में दो गांठ भी लगा दें। दोस्तों, इस उपाय को करते वक्त एक बात का खास ख्याल रखना है कि जब आप सर्प की आकृति नारियल पर बनाएंगे तब आकृति नारियल के बिल्कुल बीचों बीच बनाएं, ताकि मौली लपेटते समय वह सर्प की आकृति मौली से बांधने में आ जाए। अब आप इस नारियल को किसी बहते हुए जल या नदी में प्रवाहित कर दें। और अगर आपके घर के पास कोई नदी या तालाब नहीं है तो आप इस नारियल को किसी शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग के पास रखाएं। नारियल को पानी में बहाते या शिवलिंग पर चढ़ाते समय आप ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करें। दोस्तों, इस उपाय को करने से भगवान शिव और नाग देवता की कृपा आपको प्राप्त होगी। साथ ही काल सर्प दोष और सभी समस्याओं से मुक्ति भी मिलेगी। इसके अलावा सर्पदंश का भय भी नहीं होगा और आपका घर धन धान्य से सदैव भरा रहेगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।